नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel Piu'screativity. अब सबको फिर से और एक बार मेरे चैनल पे स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक और आज का वीडियो। तो देखते हैं आज आप सबके लिए मैं क्या लाई हूँ। और ये रहा हमारा प्यारा सा Crystaljhumar, और इसको ही हम आज बनाना आप लोगों को दिखाएंगे। तो एक्साइटेड ना? बेहतरीन डिज़ाइन की झूमर अपने रूम, अपने घर, अपने डोर के सामने लगा के आप अपने रूम को बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन और ख़ूबसूरत बना सकते हो। और ये देखिए कितना खूबसूरत लग रही है, आप लोग देख ही सकते हो। तो इसको बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही कम समय में कैसे बनाया जाता है उस बारे में आज का पूरा वीडियो आप लोग ज़रूर देखिए और मुझे बताइए आप लोगों को ये झूमर का डिज़ाइन यूनिक है थोड़ा सा, कैसा लगा। और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। पास में नीचे जो पास में रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है उसको टंग करके बजा दीजिए और नेट नोटिफिकेशन जो बेल है उसको भी दबा दीजिए ताकि मेरे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और मैं ऐसे ही बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत सा झूमर और भी रूम डेकोर करने के लिए बहुत सारे आइडियाज़ लाने वाली हूँ मेरे चैनल पे। प्लीज़ सपोर्ट मी। तो चलते हैं और इसको बनाना शुरू करते हैं।
और ये झूमर बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक प्लेट लिया है, ये मीडियम साइज का प्लेट है। और यहाँ पे एक कटर लिया है हमने। यहाँ पे मैं यहाँ पे जो धागा ले रही हूँ और दो सुई ले रही हूँ। ये धागा अगर आप बोलोगे ना कि झूमर बनाने के लिए धागा दो तो फिर वो आप लोगों को ऐसा ही देगा। और ये रेड और वाइट कलर का पाइप और रेड और वाइट कलर का मैंने मोती लिया है, क्रिस्टल बीड्स जो जिसको बोलते हैं, ये कुछ इस तरीके से, इस तरीके का। और यहाँ पे मैंने ये वाइट और रेड जो पत्ता है ना वो लिया है, पत्ते से बहुत खूबसूरत लगता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक सुई में धागा डाल दिया और उसके अंदर ये रेड वाला पत्ता जो है उसको लेके मैं डाल के यहाँ पे मैं नॉट लगा लूँगी। कुछ इस तरीके से नॉट लगा के यहाँ पे मैं इसको टाइटली बंद कर दूँगी। तो हमने यहाँ पे नॉट लगा लिया है। और अगर आप लोगों को लगता है और नॉट लगाना चाहिए सिक्योर के लिए तो आप और लगाइए। कुछ इस तरीके से ही मैंने ले लिया। और इसके बाद मैं यहाँ पे वाइट कलर का जो मैंने मोती लिया है उसको लूँगी और उसको लेने के बाद मैं रेड कलर का जो पाइप है, रेड कलर के पाइप के अंदर से सुई को डाल दूँगी और सुई को ऐसे निकाल लूँगी। मैं यहाँ पे बड़ा वाला जो सुई लिया था वो यूज़ कर रही हूँ, उससे आसान होगा पाइप के अंदर सुई डालना। और इसके बाद सब झूमर के इस साइड पे जो झूमर है वो बनाते हैं, लेकिन मैं प्लेट को उल्टा करके बना रही हूँ, तो यहाँ पे थोड़ा यूनिकनेस है। तो चलिए ट्राई करते हैं। तो एक जो झूमर के प्लेट में जो ऐसे होल बना हुआ है उसके अंदर से मैं पहले डाल देती हूँ। उसके बाद इसके जो पास वाले जो होल है ये देखिए, इसके अंदर से सुई को फिर मैं ऐसे निकाल दूँगी और निकालने के बाद फिर उसी सुई में मैं वाइट कलर का जो पाइप है वो डाल दूँगी। ये देखिए वाइट कलर का पाइप डाल दिया और इसके बाद यहाँ पे फिर मैं लूँगी रेड कलर का मोती। तो रेड कलर का जो बीट्स है वो लिया और उसके बाद यहाँ पे फिर लूँगी मैं वाइट कलर का जो पत्ता है वो। अब देखिए क्या करना है, इसको सिक्योर कैसे करना है। और फिर इस पत्ते को कुछ इस तरीके से लेके सुई को इसके अंदर से घुसा के नॉट लगा लेंगे। इससे क्या होगा पता है, इससे ना हम अक्सर ऐसा होता है झूमर के ऊपर वाले पार्ट में हम नॉट लगाते हैं और उससे ना झूमर इक्वली बनता भी नहीं है, एक पत्ता ऊपर एक पत्ता नीचे हो जाता है। तो इसके लिए मैं कुछ इस तरीके से बना रही हूँ, इससे आपका मतलब सारे पत्ते एक जैसे समान रहेगा और अच्छा लगेगा। फिर मैं इसको ऐसे कट कर देती हूँ और अब कट करने के बाद यहाँ पे देखिए मैंने दो लगा लिया है। इस तरीके से मैंने सारे के मतलब जो साइड वाला जो पार्ट है, होल है जितने भी, उसको मैं फिलअप कर दूँगी। और इसको मैंने रेड वाइट रेड वाइट से ऐसे फिलअप कर दिया, आप देख ही सकते हो। अब देखिए इस प्लेट में ना पांच भाग है। सबसे बाहर वाली जो पार्ट है उसको हमने कंप्लीट कर लिया, लेकिन अब हम आ, कुछ और करें। पर ऊपर जो नॉट लगाते हैं उसके लिए मैं प्लेट को पैसे मतलब सीधी उल्टी तरीके से लूँगी और इसके बाद मैं यहाँ पे मोती डाल देती हूँ। ये देखिए ये मोती डाल दिया। अब इसको मैं कुछ इस साइड से लेके ऊपर की ओर लेके आऊँगी। मोती वहाँ पे लगा दिया ताकि वो जो धागा है वो वहाँ पे अटक जाए। उसके बाद मैं यहाँ पे वाइट कलर का एक पाइप लेती हूँ, मतलब हम ऊपर वाले पार्ट को बना रहे हैं। और उसके बाद मैं रेड कलर का एक मोती लेती हूँ और फिर मैं रेड कलर का जो पाइप है उसको इसके अंदर डाल दूँगी। पहले हम ऊपर वाला पार्ट बना लेते हैं, पहले ही बनाना चाहिए था, मैं स्किप कर गई, तो अब मैं उसको कंप्लीट कर रही हूँ। फिर मैंने इसको ऐसे एक कर लिया तो चार करेंगे। इसकी एकदम सीधे सीधे जो होल है उसके अंदर से फिर से हमें ऐसे ही मोती की हेल्प से चारों ओर लगाना है, चार लेना है हमें। और चार लेने के बाद हम इसको इसके अंदर से डाल देते हैं और फिर सेम प्रोसेस में पहले वाइट जो पाइप है वो, फिर रेड कलर का मोती और रेड कलर का पाइप हम डाल देंगे और ऐसे ही चारों ओर हमें कर लेना है। तो फटाफट अब कर लीजिए।
यहाँ पे हमने चार आ, मोती ऐसे मतलब चार पाइप से चार स्टैंड जैसे बना लिया है। अब इस सारे जो धागे हैं उसको इकट्ठा करके इसके अंदर मैं लगाऊंगी नॉट, जैसे कि हमारा झूमर कुछ आ, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगने वाली है इससे। और यहाँ पे मैंने एक मटका वाइट कलर का बीज लिया है, सॉरी ये मैंने पहले दिखाना भूल गई थी। तो ये वाइट कलर का मटका भी इसे यहाँ पे डाल देंगे ताकि वो जो नॉट है वो नज़र ना आए और और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे। और इसके बाद देखिए मटका भी इसको हमने ऐसे डाल दिया। अब इसको कुछ इस तरीके से धागे को घुमा घुमा के हम नॉट लगाएंगे ताकि ऊपर की ओर मतलब हम कहीं भी जब इसको मतलब झूमर का जब आ, हम घर में सेट करेंगे उसके लिए हमने एक बड़ा सा होल बना लिया है धागे की मदद से ही। और एक्स्ट्रा जो भी धागा है उससे मैं और एक नॉट लगा के इसकी मटका के अंदर मैं सुई की मदद से इसको डाल देती हूँ। ओके, सुई की मदद से हम ऐसे डाल देंगे इसको। सुई की मदद से डालने के बाद ये पकड़ने के लिए भी एकदम सही हो गया है और अच्छा लग रहा है। और ऐसे झूमर के ऊपर ना और कुछ अच्छा नहीं लगता, इसके लिए मैंने ये ट्राई किया है। तो बस अब हमने जिस लाइन में हमने वो स्टैंड के लिए डाले थे उस लाइन के बारी है, उसको मैं ऐसे रेड पत्ते से, रेड पत्ता फिर मैंने वाइट कलर का और एक रेड कलर का मोती डाला है। ये देखिए रेड और वाइट और रेड कलर का मोती डालने के बाद हमें पाइप डालना है वाइट कलर का। यहाँ पे अब इस वाली लाइन पे हमें दो पाइप करके डालना है, पहले वाले में एक पाइप डाले थे। अब ये देखिए वाइट मैंने डाला और उसके बाद एक रेड कलर का मोती फिर से बीच में लगाया और उसके बाद मैं ये रेड कलर का एक पाइप लूँगी। अब इसको मैं इसके पास वाले में से ऐसे खींच के ऊपर की ओर लाऊंगी, फिर इसकी जो पास में जो होल होगा उस पास वाले होल में पहले की जैसे उसको मैं इस तरीके से इसके नीचे से लाऊंगी। और इसके बाद इसके जैसे ही सेम टू सेम पहले रेड पहले रेड पाइप डालेंगे और उसके बाद हमें डालना है रेड कलर का ए बीट्स और उसके बाद वाइट कलर का पाइप। और वाइट कलर के पाइप डालने के बाद हम डालेंगे रेड और वाइट कलर का दो मोती। यहाँ पे मैं दो मोती करके यूज़ कर रही हूँ, ओके, दो मोती। और उसके बाद हमें लेना है रेड वाला पत्ता। पहले वाले में आप लोग नोटिस करना एक रेड एक वाइट, मतलब साइड साइड में जो है एक में रेड है एक में वाइट है, लेकिन इसमें मतलब ये वाला जो लाइन है इस वाले लाइन में मैं पूरा जो रेड कलर का हमारा पत्ता है सारे के सारे मैं रेड कलर का पत्ता यूज़ करने वाली हूँ इस वाले रो पे। ओके, इसको कट कर दिया और ऐसे ही मैं सारे जो रो है पूरा इस लाइन को मैं फिलअप कर देती हूँ। ओके, और ये हमारा दूसरे लाइन भी कंप्लीट है और देखिए अभी से कितना खूबसूरत लग रही है, लेकिन ये इनकम्प्लीट है, इसका और भी पार्ट बन रही है। तो फिर से हमें ये वाला तीसरा लाइन जो है उसका कंप्लीट करना है और उसमें मैं फिर से एक वाइट कलर का पत्ता ले रही हूँ। वाइट कलर का पत्ता लेने के बाद उसमें नॉट लगा देती हूँ और यहाँ पे मैं फिर से वाइट रेड वाइट रेड करके कंबाइन करके डाल दूँगी पहले वाले जैसा, मतलब फर्स्ट लाइन में जो हमने डाले थे उस तरीके से फिर इस वाले लाइन मतलब तीसरे लाइन पे हम फिर से इस तरीके से डाल देते हैं। ओके, और यहाँ पे हमारा तीन पाइप जाएगा, ये देखिए तीन पाइप जा रहा है। यहाँ पे हम तीन पाइप डालेंगे और तीन पाइप डालने के बाद उस रो को और ज़्यादा लंबा बनाएंगे। ओके, फिर सेम टू सेम जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को अपनाएंगे। तो ये देखिए बस होने वाला है। हमने यहाँ पे तीन पाइप डाला है, पहले रेड और फिर बाद में दो वाइट डाला है। ठीक है, इसको आप इस बात को नोटिस करना, पहले रेड फिर दो वाइट मैंने डाला। और इसकी साइड में जो रॉ है उसमें भी हम सेम टू सेम पहले दो वाइट कलर का पाइप लेंगे, पहले वाइट कलर का पाइप लेते हैं, फिर रेड कलर का बीट्स और उसके बाद और एक वाइट कलर का पाइप, और देन उसके बाद हमें डालना है दो मोती, एक रेड और एक वाइट, और देन उसके बाद रेड कलर का जो पाइप है वो डाल देंगे। और रेड कलर का पाइप डालने के बाद फिर हमें दो दो मोती लेना है, वाइट रेड, और उसके बाद ये रेड कलर का पत्ता जो है उसको हम फिल कर देंगे इसके अंदर। फिर इस तरीके से ये वाला जो पूरा लाइन है उसको भी हम कंप्लीट कर देंगे सुई और धागे की मदद से। है ना बहुत आसान। अब तक तो सब आप लोगों को शायद आसान ही लग रहा होगा, और ये बहुत ही ज़्यादा आसान है, इसीलिए मैं बोलती हूँ घर पे बनाइए और ट्राई कीजिए। अब तीसरा जो हमारा लाइन है वो भी हम कंप्लीट कर लेते हैं इस तरीके से। ओके, फिर तीसरा लाइन भी हमारी कम्प्लीटली रेडी है। ये देखिए कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है ना तीसरे वाले लाइन। फिर हमें चौथा लाइन क्रिएट करना है। ये देखिए एकदम हम चौथे पे पहुंच गए हैं। अब चौथे वाले लाइन पे हम क्या करेंगे, सारे के सारे वाइट सॉरी हाँ वाइट पत्ते डालेंगे। ओके, वाइट पत्ता, फिर रेड कलर का बीड्स, फिर वाइट कलर का, फिर रेड। यहाँ पे ध्यान रखना मैंने तीन मोती लिया है। और उसके बाद मैं वाइट कलर का एक पाइप लूँगी और फिर हमें लेना है और एक रेड बिट, फिर लेना है एक रेड कलर का पाइप, फिर हमें लेना है और एक वाइट कलर का पाइप, फिर लेना है एक रेड कलर का पाइप। ओके, तो यहाँ पे ध्यान रखना हमने चार लिया है और बीच में हमने इस दोनों में मोती नहीं डाला है। और यहाँ पे मैं डाल दूँगी। और यहाँ पे ना सारे जो घर है, मतलब सारे जो होल है, इसको ना हम फिलअप नहीं करेंगे, एक को छोड़ के करेंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पास पास है तो उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। इसीलिए मैं एक जो भी मतलब एक जो आ, होल है उसको मैं छोड़ छोड़ के इसको कंप्लीट कर देती हूँ। ओके, बस इसको हमें कंप्लीट करना है। और फिर हमें मेन जो, जो एकदम बीच का जो है पॉइंट, उसको लेने के लिए हमने यहाँ पे तीन रेड कलर का पत्ता लिया है और यहाँ पे हम तीन रेड कलर के पत्ते को ऐसे नॉट लगा देते हैं। ओके, यहाँ पे तीन रेड कलर का पत्ता लिया है हमने मिडिल को बनाने के लिए। और फिर सुई धागे की मदद से अच्छे तरीके से इसको हम टाइटली यहाँ पे नॉट लगा देंगे ताकि ये खुले ना। तीन लिया है, हाँ, इसीलिए थोड़ा ध्यान रख के करना। और यहाँ पे मैं फिर से यहाँ पे नॉट लगा दूंगी, जो एक्स्ट्रा धागा थी उससे यहाँ पे नॉट लगा देती हूँ। और ये नॉट लगाने के बाद एक्स्ट्रा धागा को कट करके ये जो मेन धागा है उसको लिया है। और इसके बाद मैं यहाँ पे वाइट कलर का, देन रेड कलर का, देन और एक वाइट कलर का, देन और एक रेड कलर का मैं मोती लेती हूँ। ओके, यहाँ पे मैंने चार लिया है। अब यहाँ पे हमें पहले एक रेड कलर का पाइप लेना है, फिर एक मोती लेना है वाइट कलर का, और फिर एक रेड कलर का, फिर एक वाइट कलर का। मतलब यहाँ पे मैं फिर से तीन मोती लिया है और उसके बाद में वाइट कलर का पाइप लिया है। और उसके बाद हमें फिर से रेड और वाइट डाल देना है और एक रेड डालना है, मतलब तीन तीन करके डालना है। और उसके बाद मैं एक पाइप डाल देती हूँ और यहाँ पे मैं फिर से उसे इसे फिलअप कर दूँगी। फिर यहाँ पे मैंने डाल दिया है। अब यहाँ पे मैंने पांच जो है वो डाल दिया, मतलब पांच पाइप डाल दिया है मैंने। अब इसको हम यहाँ पे अटैच कर देते हैं। ओके, मतलब सुई से फिलअप कर देते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने सुई इसके अंदर से डाला है और इसका नॉट हम लगाएंगे इसके ऊपर एक बीट। देखिए आप वाइट रेड दोनों में से कोई एक ले सकते हो, मैंने रेड लिया है। और इसकी फिर अंदर से, मतलब इस मोती के अंदर से फिर मैंने सुई को निकाल के उसको खींच के एकदम बीचों बीच लेके गया। इससे क्या होगा, ये टाइटली, मतलब बीच वाला जो है वो टाइटली रहेगा भी और अच्छे से सिक्योर भी होगा। और फिर हम साइड साइड से नॉट लगाने की कोशिश करेंगे, कोशिश नहीं नॉट ही लगाएंगे। तो चलिए साइड साइड में जो जितना भी धागा है उनको हम ऐसे कवर करते हुए यहाँ पे धागे में हम नॉट लगाएंगे ताकि ये नॉट खुले ना और वो बीच वाला जो हमारा तीन पत्तों का जो पाइप है वो अच्छे से लगे। और यहाँ पे हमारा झूमर बिल्कुल भी कंप्लीट है और ये आप देख सकते हैं हमारा फाइनल लुक कितना खूबसूरत बना है। और ये बनाने के लिए मुझे दो घंटे के करीब ना, कितना खूबसूरत लग रहा है ना, बिल्कुल आसान तरीके से आप बना सकते हो। प्लीज़ आप ये ज़रूर ट्राई करना, ट्राई करना, ट्राई करना।
और बताइए आप लोगों का एक शानदार सा झूमर का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए।
और।
और अगर ये डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। आ, मुझे बहुत आगे जाना है और वो आप लोगों के हेल्प के बिना नहीं हो सकता है। और भी बहुत खूबसूरत खूबसूरत वीडियो आने वाला है मेरे चैनल पे। कुछ दिनों से गैप था, अब से रेगुलर बेसिस पे वीडियो आएगी, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे साथ बने रहिए। फिर मिलते हैं और एक नया बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।